सभी लोग शहरों में तो अक्सर सूर्य उदय के होने के बाद ही जगते हैं। हमको हरियाली तीज का जब व्रत करना है तो आपको सूर्योदय से पूर्व ही जगना है और जग कर के सारी चीज़ें साफ शुद्ध करके अपने घर को, रसोई घर को, मंदिर को पवित्र करके आप तब भगवान की पूजा करने के लिए सारी सामग्रियाँ एकत्रित करें, जिसमें एक थाली में सुहाग की सारी वस्तुएँ जो हमारे सुहाग में हम इस्तेमाल करते हैं, चूड़ी, बिंदी, लिपस्टिक इत्यादि जो श्रृंगार की सामग्रियाँ हैं वो सारी सामग्री एकत्रित करके एक थाली में रखें। एक थाली में रोली, चांदन, जो भगवान के पूजन करने के चावल इत्यादि, ये सारी पूजन सामग्री लेकर के भक्ति और भाव से भगवान श्री गणेश की, माँ पार्वती और भगवान शंकर की प्रतिमा को मिट्टी से निर्माण करना है। मिट्टी से निर्मित आज के दिन, हरियाली तीज के दिन मिट्टी से निर्मित, स्वयं के द्वारा निर्मित किए, निर्माण किए गए यहाँ पर उन्हीं प्रतिमाओं का पूजन किया जाता है जो अपने हाथ से, अपनी मिट्टी से, शुद्ध मिट्टी से बनाए गए हैं। तो अपने हाथ से भगवान श्री गणेश का प्रतिमा बना में, अपने हाथ से भगवान श्री शंकर की, माता पार्वती की प्रतिमा बना करके उनको भक्ति भाव से एक स्थान में बिठा करके, चावल छोड़ करके और उन पर जल छिड़क करके, पवित्र करके और उस पर तब रोली इत्यादि करके वस्त्र उनको धारण करा करके तब उनका पूजन और ध्यान करना है। पूजा के बाद में कपूर आरती इत्यादि, धूप दीप इत्यादि दिखावें, कपूर आरती करें। मंगल आरती करने के बाद में तब इसके बाद में आप व्रत रखें। ये हरियाली तीज का व्रत भी निर्जल होकर के ही रखा जाता है। अगर आपकी सामर्थ्य नहीं है कि आप, शरीर आपका उस योग्य नहीं है कि आप निर्जला व्रत रख सकें, तो आप अल्प आहार करके, जलीय आहार जैसे कि आप रस ले सकते हैं, फलों का रस, दूध इत्यादि लेकर के, परंतु वो विशेष स्थिति में है, नहीं तो आपको केवल निर्जला ही व्रत रखना होता है इसको भी। और हरियाली तीज पर जब आप इसके भक्ति भाव से पूजन करते हैं तो माँ पार्वती की कृपा आप पर बनती है और माँ पार्वती की कृपा से आपका सौभाग्य, आपका श्रृंगार सदैव बना रहता है, आपका सौभाग्य सदैव अमर रहता है। जब तक आप रहेंगे आपका सुहाग अमर रहेगा।